नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे येटूब चैनल में दोस्तों केसे हैं आप सभी उमीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आशिरवाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों आप पूरे 100 किलो का मिठाई बाटना पड़ेगा जिहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों आने का द्वार खुलने वाला है जिहां दोस्तों या श्रम अंतराल में आपको बता दे कि दोस्तों जो ग्रहों का मिलनसार है जो ग्रहों की गोचर है जो ग्रहों की इसिती है इनमें दोस्तों इस वर किड़ी भी सक्तियां का संकेत मिल रहा है जिनके कारण दोस्तों आने वाले पांच दिनों के अंदर आपको चार भयंकर खुश खबरी मिलने वाले हैं जो कि ये आपको बिल्कुल हैरान कर देंगे जिहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि इन खुश खबरी को शुनकर आपके होस उड़ जाएंगे परंतु दोस्तों जब आप इस सचाई को आपको मिल रही है तो दोस्तों आपके आँखें नम हो जाएंगे क्योंकि दोस्तों यह खुश खबरी आपको यूही नहीं मिल रहे हैं पिछले समय के सभी परकार के इसे करमों का फल है जो कि दोस्तों आने वाले पांच दिनों के असिरवात बनकर मिल रहा है दोस्तों यह जादा संगर्ष करते आ रहे हैं तो कोई भी कारहो आप पूरे मन से करते आ रहे थे इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि पिछले समय अंतराल में बहुती जादा संकर्ट समस्यां आपके जीवन काल में हुई है जिने सुनकर तो आपके रोंगटें खड़े हो जाते हैं लेकिन दोस्तों आप सब एको बता दें कि अब आपका वह शमय आ चुका है अब आप अपने चीवन काल में उमीद की नई किरन आ चुकी है बागवान भोलेनात के असिरवा से अब आप सब एके चीवन काल में आने वाले पांच दिनों के अंदर जो बड़ी खुस खबरी म होंगे उसी परकार दोस्तों आप अपने चीवन काल में जो भी लोग हैं उन्हें भी गदगद करने वाले हैं क्योंकि दोस्तों या खुस खबरी कोई छोटी मोटी खुस खबरी नहीं होगी जिहां दोस्तों या खुस खबरी आपको अपने चीवन काल को पूरी तरह बदल जरूर में आपको कुछ कार को करने से भी बचने होगे पर भगवान महाकाल के आसिरवात से आपके घर के महावल परियावारिक जीवन में परते एक छेतर में क्या-क्या सुधार होंगे तो दोस्तों आन तक देखिएगा उसे पहले दोस्तों जो वेक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्छे मन से जय महाकाल लिखेगा दोस्तों महाकाल का सीधा असिरवाद मिलेगा तो दो दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा सक्ती महशुश होगी दोस्तों स्रीक्रिशन जी कहते हैं कि कर्म वह फसल है जिसे इंसान को हर हाल में काटना ही पड़ता है इसलिए हमेसा अच्छे बीच बोएं ताकि फसल अच्छी हो इसी के साथ भगवान जानते हैं आपने किस चीज के लिए कितना सबर किया है भगवान जानते हैं कि आपने किस चीज के लिए कितना सबर किया है और यकीन मानिए आपके सबर के हर पल की कीमत आदा होगी भगवान पर सिर्फ विश्वास रखिए जिहां दोस्तों अगर आप हमारे इन बातों से समत हैं तो वीडिय पहली वार आप सभी के जीवनकाल में वा घाटनाय होने वाली है जिने सुनकर आपकी आँखें खुली की खुली रह जाएंगे जहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि इन दिनों में आप सभी को जो शमय रहने वाला है दोस्तों इस कलियों में सबसे महत्पुन शमयों में से एक सावित होने वाले हैं आपको कहीं से एक एसी खुश खबरी आएंगे एसे सुप समचार आएंगे जिससे दोस्तों आपके जीवन ही बदल जाएगा दोस्तों आपको वह आच्छे कर्मों के फॉल मिलने वाले हैं जो दोस्तों आप पिछले दिनों में किये थे, जो पिछले दिनों में आप अच्छे भले काम किये थे, लोगों का दिल का विश्वास जीते थे, और दोस्तों इसलिए महादेब ने आपके उपर किर्पा बरसाने वाले हैं, अब आपके घर में खुश्योवरा बतावरन रहन या फिर कोई भी प्रकार की शमश्यां चल रही थी तो दोस्तों वह पूरा होने वाला है आपको कहीं अच्छी नोकरी लग सकती है या फिर पूराना धन मिल सकता है जी हाँ दोस्तों दोस्तों या खुश खबरी देख कर कुछ लोग आपके कारों में वैबदाम डाल सकते हैं रदो आप परवार ना करके अपने कारे के पड़ती संगलन रहें निस्ची धी आपको सफलता मिलेगी व्यक्ति का तिता समाजी कारे में भी वैस्ता रहेगी आज दिन की सुरुवात में ही काम की अधिकता की वज़े से बहुत अधिक वैस्ता रहेगी इस मेहनत का मन चाहा नतीजा मिलेगा किसी समारों में सामील होने का भी निमंतरन मिलेगा आपसी मेल जोल से शब को खुशी भी मिलेगा उस्तों भगवान महादेव के आस्रवात से पिछले कुछ शमय से चारी परहसानियों में बहुत ही रहात मिलेगी आप फिर आत्म विश्वास और उज्जा से अपने कामे में लग जाएंगे योवर भविश्य को लेकर जादा शक्री और गंबी रहेंगे इंकम के नए शौर्स भी बढ़ेंगे गर परिवर के वैसित माहोर रखने में आपका इसे स्युगदान रहेगा प्रपटी के सेल परेज समय दे कोई करवारी चल रही है तो आपको निसीती सफलता मिलेगी आप सारीक और मानसी ग्रूप से अपने आपको ससक्त मैक्सूस करेंगे कभी कभी आपका अति आत्म विश्वास और घमंड आपको लक्ष बढ़का सकता है अपने इन कम्यों पर काभू पाएं विवाय को अपने केरियर पर ध्यान देने की जोरत है परिवार में सुखत महोल रहेगा किसी पूरान मित्र के मिलने से सुखना में यादाता आजा है अपना इन्फिर्श सिस्टम मजबूत रखने के लिए भरपूर प्रियास करें तरके सदस्यों के साथ मोज मस्ती तथा मरणजन में भी समय वितित होगा प्रेम समंद में भी प्रगड़ता आएगी दूर दराज की पार्टियों के साथ समंद में और अधिक मजबूत करन प्रेवारी सदस्यों का आपसी सही घर के वातारण को सुख़द और मदूर बना कर रखेगा प्रेम समंद में भी नजदेखियां बढ़ेगी आपका काम करने का और सफलता हासिल करने का जुनून आपको काम्यावी देगा वेबसाइक काम में चली कुसी रुकावटें दू होगी इंसुरेंस और कमिशन समंदी बिजनेस में विसे सफलता मिलेगी नुकरी पेसा लोगों को खाज सिम्वेदारियां भी मिल शकती है तब के लब लग के बारें बात करें तो पत्ति-पत्नी के वीच समन्द मधूर रहेंगे व्यर्थ के प्रेम समंद में अपना समय न दोस्तों आपके स्वास्त में इसमें दातों का दर्द प्रेशान कर सकता है जěadा SHRON ना करें आसी जुखाम व भुखार की शमश्या परेशान कर सकती है वर्तमान मोसम के बदलाव से अपना बचाव आवश्यर रखें उस्ता बात कृताब के उपाय के बारे में सुंबार या पिर किसी दिन भी भोले नात को चांदन अक्षाद विलपत्र धातोरा या आगडे के फूल द मानी है और भागशालियां का तीन है दोस्तों भगवान महादेव का आशिरवात आप सभी को प्राप्त हो सच्चे दिल्शे कमेंड बॉक्स में चै महाकाल जड़ू लिखें और वीडियो को लाइक सेर ज़रू करें ताकि महाकाल का आशिरवात आपके घर परिबार में झाल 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 झाल